जिसे यह वाली फूती हें चोट रही है तो अगली बार जो उत लगेगी नहको यहां से मिट्टी लग जाएगी दौनों पोधों के दूरी से लत्सेला से ऐहां से निकाल do स्थे वहां से मिट्टी लगा की विश्छ बहुत जादा मिटी लाने मेजुत्वार्स निकला तो उसके नीचे का टकना रहेगा उतनी ही लगानी बहुत ज्यादा नहीं लगानी और ध्यान में ये रखो कि एक दिशा पकड़ी इधर का छोड़ना है तो फिर सभी पोधों में लेफ्ट-लेफ्ट रखो आप नीचे का मत रखो उपर का मत रखो साइड का मत रखो ताकि तो सारे पश्चीम रखो बट एक चीज ध्यान यह रखनी है मैंने हर बार बोला है कि बच्चा रखने की दिशा भारत में कौन सी होनी चाहिए मैं पूरे भारत की बात कर रहा हैं हम उत्तरकदेश में खड़े हैं लेकिन भारत की में बात कर रहा हैं अब यह पश्चीमेत ये पूरभ हो गया उत्तर और ले शक्ते हैं पूर्व में भी बच्चों की फल की संक्या कम है तो पूर्व में और उत्तर में हमेशा बच्चों का Selection करो दक्षेण में और पश्चिम में नहीं के बराबर करो दिक्कत क्या आएगी? फल भी आ गए और आपका बच्चा भी आ गए अब वो भी फल आ गया नीचे से बच्चा आ गए अब इसको भरने में टाइम लगेगा 20 दिन लगेंगे इसको और 20 दिन में ये 3-4 पत्ते देगा यहाँ पर आ जाएगा इसको फिर रगड करेगा तो एक चीज का मैक्जिमम ध्यान रखें हम कि पश्चिम और दक्षिन में नया बच्चा ना रखें पूरे भारत की ही बात कर रहा हूं मैं पश्चिम दक्षिन में नया बच्चा ले ना के लेगा पूर्व उत्तर पूर्व या उत्तर या उत्तर पश्चिम यह वाली जो दिशा है यहां पर ले अब इसमें एक बार हमने फाइनल किया कि पूर्व रखना है तो पूरे खेत का पूर्व रखो ताकि पूरा खेत एक साल एक फिट खसक जाएगा फिर अगला लेना पड़ेगा तो फिर पूर्व आपका एक फिट खसकेगा तो आगे पीछे मिसमेश नहीं होगा जिग जैग मैंने इसमें यह फस्टिंग साइट शो दिया अभी दूसरी लाइन वहां से स्टार्ट वी तो इधर बढ़ रही है इसमें यहां पर पूरफ साइट में कर सकते हैं एक बार आप कर लो जो करना है वह अब मिसमेश होगा क्योंकि यह पोधा पास में आगया यह पोधा इधर से पास में आ गया तो यहां हो जाएगी गैप और यहां हो जाएगा पास यह अनेक तरफ नहीं रखना है त्रीकें यह जैसे किया न यहां पर अब यह दोनों होगे पास रहुए यह जो बच्चा रखना है क्योंकि यह नया बीच आप खरिद रहो ना नया बीच लगा रहू है मैं किरन किसान दन्यवाद